कल जो बाख नीजिए कल जो जब मुन कश्पीर में थासतर पर दोड़ा डिस्टिक्ट में 16 लोगों के हत्या हो गई यह परिस्थिती दिन बादिन गंबिर हो रही है कल सुभा यह तेरों की शक्ति ने वो दो गाओं में हमला किया घर में जाकर लोगों को बाहर निकल दिया और बाहर निकल कर उनको गोली से मार दिया इन मेंसे दो महिला थी और एक मुशी राम नाम का आर्मी का जवान था जो छुटी मनाने के लिए आया था अधिक्षे जी यह दूसरा बड़ा हमला है इन फैक्ट टेर्रियरिद्म इस क्रेटिंग होग इंटर वैली इससे पहले हो मिनिस्टर साथ खुट जाकर आए उन्होंने जिम्मेजारी अपने कंदे पर ली थी सुधार करने का अश्वासनी सतन को दिया था जंता को भी वहां दिया था मगर परिस्टिते में कोई बडलाऊ नहीं यह परिस्टिते में कोई सुधार नहीं है वहाँ परिसीती आओं खराब हो रही है पुराने जमन ये सर्कार आने से पहले जम्मुन कश्मिर में 13 बटलियन सुरक्षा दल का दिया था और आज वहाँ तेरा बटेलेंग से अक्रा बटेलेंग हो गया दो बटेलेंग विड्रा वहां से किया कि जब उनकी परिसिती धन्विजन खराब हो रही है दोलार्टिस्टिक में मेरे पार्टी का जब डेलिगेशन गया तब लोगों ने इतनी मांग किये कि भई आप यहां हमें सुरक्षा बेजो जवान बेजो हमनारी रक्षा करो दो तिन हमें आलाज नहीं मिलेगा तो भी चलेगा मगर यह गूली से हमारा बचाओ करो यह मांग उन्होंने की तिया और यह मांग कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से प्रधान मंतरी के वहां जाकर एक डेलिगेशन लेकर उनके सामन की थी मगर इस परिस्टी में कोई सुधार करनी की तैयारी यह सरकार की यहां दिखाई नहीं देती और इसलिए जो परिस्टी वहां पैदा हो रही है कि उसको कुछ तस्थक्त कदम उठाने किया हो शक्ता है कल जो लोग मृत्यू जिनकी मृत्यों हो गई वह 16 के 16 हिंदू थे तीन दिन पहले जिन लोगों की मृत्य हुई वह सब लोग मुस्लिम थे वहां कौन सा समाज का विक्ति है कौन सा धर्म का विक्ति ने यह बात मंत्री से मैं मां करता हूं उनसे अनुराइब करता हूं कि उन्हांने सरन्द के सामने आकर स्थिति पूरे देश वास्यों के सामने रख रही चाहिए और आवश्यक्ता हो तो इस वारे में एक दिन डीटल डिसकुशन के लिए आप मान्नेता देजिया